नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों बजाज फाइनेंस के रिटर्न के बारे में कि अगर हम बजाज फाइनेंस के दस शेयर दस स्टॉक होल्ड कर लेते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो देखें कि हमारा जो पैसा है वो कितना ग्रोथ कर देता है। तो फिलहाल के जो प्राइस की बात करें तो अड़सठ सौ बत्तीस छः हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये का प्राइस है इसका। तो इसके अकॉर्डिंग यदि हम दस शेयर लेते हैं तो अड़सठ हज़ार रुपये के हो जाते हैं, सिक्सटी एट थाउजेंड रुपये के। इसके अकॉर्डिंग हम देखें कि हमारा जो पैसा है इसके लास्ट दस साल की सी ए जी आर है उसके अकॉर्डिंग ग्रो करें तो कितना पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में, और अगर पाँच साल का जो सी ए जी आर है वो लेकर के चलें तो हमारा जो पैसा है इसके दस स्टॉक वो कितना पैसा बना करके दे सकते हैं। तो पहले मैं लेकर के चलता हूँ, कंपाउंडिंग दिखा देता हूँ दोस्तों कि बजाज फाइनेंस की जो कंपाउंडिंग है वो कितनी है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो दस साल की जो कंपाउंडिंग है वो सत्तावन परसेंट की है और पाँच साल की जो कंपाउंडिंग है सी ए जी आर है वो छियालीस परसेंट की है। तो पहले देख लेते हैं यदि जो है सत्तावन परसेंट का सत्तावन परसेंट की सी ए जी आर देती है कंपनी बजाज फाइनेंस, इसके अकॉर्डिंग हमारा जो पैसा है ग्रोथ करता है तो हम वो हमारा कितना बनता है। और इसके स्टॉक प्राइस की बात करें तो जैसा कि स्क्रीन पे देख पा रहे हो अड़सठ सौ बत्तीस रुपये के आसपास का स्टॉक प्राइस है। इसके अकॉर्डिंग हम दस शेयर लेके देखते हैं कि कितना पैसा बन सकता है। कंपाउंडिंग जैसा कि सत्तावन परसेंट का है तो पहले शेयर की वैल्यू डाल देते हैं कि दस शेयर की जो वैल्यू हो जाती है वो हो जाती है दोस्तों अड़सठ हज़ार तीन सौ बीस रुपये, ठीक है, सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़। इसी के अकॉर्डिंग हम ये जो रिटर्न की बात करें कंपाउंडिंग का तो दस साल का जो एवरेज कंपाउंडिंग है वो सत्तावन परसेंट का है। तो सत्तावन परसेंट के अकॉर्डिंग ही हम देखते हैं कि रिटर्न क्या बनता है पाँच दस पंद्रह बीस सालों के बाद। उसके बाद देखेंगे इस इससे कम कंपाउंडिंग करके जो कि लास्ट पाँच साल का छियालीस परसेंट का, उसके अकॉर्डिंग कितना पैसा बनता है। तो पाँच साल यदि सत्तावन परसेंट का सी ए जी आर रहता है आने वाले टाइम में तो हमारी जो इन्वेस्टमेंट है सिक्सटी एट थाउजेंड रुपये की वो बन जाएगी दोस्तों छः लाख इक्यावन हज़ार रुपये के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। सिर्फ और सिर्फ पाँच साल में छः लाख रुपये बन जाएंगे। अगर हम इसी को लॉन्ग टर्म में जो है होल्ड करें और दस साल तक सत्तावन परसेंट की ही कंपाउंडिंग रहे तो देखते हैं कि हमारे जो दस स्टॉक है बजाज फाइनेंस के उसके कितने पैसे बन सकते हैं। तो अगर आप इसमें जो है सिक्सटी एट थाउजेंड रुपये इन्वेस्ट कर देते हैं और सत्तावन परसेंट की जो कंपाउंडिंग रहती है तो आपके हाथों में जो है दस सालों के बाद बासठ लाख रुपए होंगे दोस्तों। लेकिन इसकी कंडीशन एक रहेगी, यदि सत्तावन परसेंट की कंपाउंडिंग सी ए जी आर देता है ये स्टॉक तो ही जो है दस सालों के बाद दस स्टॉक से आपके फिलहाल के जो आप परचेज कर लेते हो दस स्टॉक उससे जो है बासठ लाख रुपए बन जाएंगे। अब देख लेते हैं कि यदि हम पंद्रह साल तक होल्ड करें तो वो हमारा जो पैसा है वो कितना बन सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग भी देखते हैं और जो कंपाउंडिंग लिया है वो सेम लिया दोस्तों सत्तावन परसेंट का जो कि लास्ट दस सालों का है। तो इसके अकॉर्डिंग पंद्रह सालों के बाद हमारे पास इन्वेस्टमेंट जो होंगे वो सिक्सटी एट थाउजेंड जो कि दस शेयर होंगे अभी फिलहाल के, और इसके अकॉर्डिंग ये पंद्रह साल तक होल्ड कर लेते हैं तो पाँच करोड़ तिरानवे लाख रुपए बन जाएंगे, लगभग लगभग छः करोड़ रुपए, ठीक है।
तो इसी के अकॉर्डिंग यदि देखें और लॉन्ग टर्म के लिए कि अगर बीस साल तक होल्ड करते हैं, इसकी जो दस साल की रिटर्न है सी जी आर है उसी के अकॉर्डिंग, तो हमारा जो पैसा है वो कितना बन जाता है, तो छप्पन करोड़ रुपए बन जाएंगे। लेकिन कंडीशन इसकी ये रहेगी कि सत्तावन परसेंट का जो है लास्ट दस साल का जो कंपाउंडिंग है वही रहे आने वाले बीस साल तक, तो ही जो है इसका जो पैसा है वो छप्पन करोड़ बनेगा दोस्तों। अब देख लेते हैं तो जो लास्ट पाँच साल का कंपाउंडिंग है उसके अकॉर्डिंग जो है दस स्टॉक कितना पैसा बना करके दे दे सकते हैं। तो जो कंपाउंडिंग है दोस्तों वो है छियालीस परसेंट का जो लास्ट पाँच सालों का है। इसके अकॉर्डिंग भी देख लेते हैं कि पाँच सालों बाद हमारे पास बजाज फाइनेंस कितना प्रॉफिट बना करके हमें दे सकता है। तो अड़सठ हज़ार रुपये, सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ आपको जो कन्वर्ट हो जाएंगे प्रॉफिट के अंदर, वो हो जाएंगे दोस्तों चार लाख तिरपन हज़ार रुपये के अंदर, अगर जो कंपाउंडिंग है वो जो है फोर्टी सिक्स परसेंट का रहता है तो। अब इसी के अकॉर्डिंग फोर्टी सिक्स परसेंट की कंपाउंडिंग के अकॉर्डिंग ही दस साल तक, आने वाले दस साल तक जो है कंपाउंडिंग छियालीस परसेंट की ही ये स्टॉक दे बजाज फाइनेंस, तो देखते हैं कि दस साल में कितना प्रॉफिट बना सकती है कंपनी। तो अगर जो है छियालीस परसेंट का ही कंपाउंडिंग जो कि लास्ट पाँच साल का इसी के अकॉर्डिंग दे ग्रोथ आने वाले दस साल तक, तो जो पैसा है वो तीस लाख रुपए आपके हाथों में होंगे दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ अड़सठ हज़ार रुपये एक बार लमसम इन्वेस्टमेंट करने के बाद, मतलब कि दस स्टॉक परचेज करने के बाद। अब देख लेते हैं कि पंद्रह सालों तक यदि छियालीस परसेंट का ही कंपाउंडिंग ये कंपनी दे देती है तो कितना पैसा जो है हमारा बन सकता है। तो एक पंद्रह सालों के बाद हमारे पास जो पैसे होंगे दोस्तों वो लगभग दो करोड़ होंगे अगर हम इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं अड़सठ हज़ार रुपये और छियालीस परसेंट की जो है कंपाउंडिंग रहती है तो, ठीक है। अब इसी के अकॉर्डिंग यदि यही इन्वेस्टमेंट वैल्यू बीस सालों तक होल्ड करें तो भी हम पैसा देख लेते हैं। इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों अगर ये कंपाउंडिंग जो है कम हो जाता है और सिर्फ जो कंपाउंडिंग है वो सिर्फ और सिर्फ तीस परसेंट की कंपाउंडिंग देती है ये कंपनी, तो भी देखेंगे हमारा जो पैसा है कितना बनता है। फिलहाल हमने लिया था दस साल का सी ए जी आर कंपाउंडिंग और पाँच साल का कंपाउंडिंग जो था पिछले सालों का था। अब यदि आप छियालीस परसेंट की कंपाउंडिंग अगर कंपाउंडिंग ये कंपनी देती है और बीस साल तक होल्ड करते हैं तो तेरह करोड़ रुपए बन जाएंगे जो कि बीस सालों के बाद आपके हाथों में होंगे दोस्तों। अब हम मान के चलते हैं कि जो फिलहाल का जो लास्ट सालों का जो सी ए जी आर है उससे काफ़ी कम जो ये कंपाउंडिंग दे, और हम मान के चलें सिर्फ और सिर्फ तीस परसेंट का जो है कंपाउंडिंग दे और हम जो है दस साल तक इसको होल्ड करें अड़सठ हज़ार की वैल्यू को, जो कि दस स्टॉक होंगे उसके अकॉर्डिंग हमारा जो पैसा है वो नौ लाख रुपए तो बनेंगे ही बनेंगे दोस्तों दस सालों के बाद, अगर तीस परसेंट का कंपाउंडिंग रहता है तो, ठीक है। अब देख लेते हैं यदि बीस सालों तक होल्ड करें इस स्टॉक को, जो दस स्टॉक होंगे इनको, तो देखते हैं हमारा जो पैसा वो कितना बन सकता है दोस्तों। तो अगर अड़सठ हज़ार रुपये आप लगा देते हो इस कंपनी के अंदर, ठीक है, जिसके दस स्टॉक आएंगे फिलहाल की वैल्यू पे, और तीस परसेंट का कंपाउंडिंग रहता है और बीस साल तक आप होल्ड करते हो तो आपके हाथों में एक करोड़ तीस लाख रुपए की अमाउंट होगी दोस्तों, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट होती है। और इसमें कंपाउंडिंग भी हमने जो है सिर्फ तीस परसेंट का लिया है, जो कि इसकी फ़िलहाल की कंपाउंडिंग से काफ़ी कम सी ए जी आर हमने यूज़ किया है इस कैलकुलेटर के अंदर दोस्तों। इसके अकॉर्डिंग एक करोड़ तीस लाख रुपए बन जाते हैं। यदि कंपाउंडिंग आप देखोगे तो स्टार्टिंग के दिनों में जो है, स्टार्टिंग के ईयर्स में कंपाउंडिंग काफ़ी कम ग्रोथ होगी और लास्ट में जो है कंपाउंडिंग फुल स्पीड के साथ ग्रोथ करेगी दोस्तों। अब इसी स्टॉक का जो है, ये स्टॉक जो है फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर है, इसका सी ए जी आर बढ़ रहा है, प्रॉफिट बढ़ रहे हैं लगातार, इसके जो रिजर्व है वो भी बढ़ते हुए मिलेंगे दोस्तों। और प्रॉफिट जो ग्रोथ है इस शेयर की वो पच्चीस परसेंट की है लास्ट पाँच सालों की, जो कि कंपाउंडिंग के अकॉर्डिंग ही है। और इसका आप कंपेयर कर लेते हैं दूसरे जो है फाइनेंस सेक्टर के शेयर के साथ, जो कि एक तो इसी की खुद की कंपनी है जो कि बजाज फिनसर्व है इसके साथ, और दूसरी जो कंपनी है वो है मुथूट फाइनेंस। तो फाइनेंस सेक्टर की तीनों कंपनियों के जो है रिटर्न देख लेते हैं। तो छः महीने का अगर रिटर्न देखें तो तीनों ही कंपनियां जो है नेगेटिव में चल रही है, जिसमें से बजाज फाइनेंस नौ परसेंट की नेगेटिव है, बजाज फिनसर्व लगभग चार परसेंट नेगेटिव है और मुथूट फाइनेंस सात परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न दे रही है छः महीने में। अब देख लेते हैं कि एक साल में जो है क्या रिटर्न बनाकर के दिया है कंपनी ने। तो तेईस परसेंट का रिटर्न बजाज फाइनेंस ने, बजाज फिनसर्व ने चौवन परसेंट का, मुथूट फाइनेंस ने पाँच परसेंट का रिटर्न बना करके दिया एक साल में। ठीक है, बजाज फाइनेंस थोड़ा सा सेकंड नंबर पे है, लेकिन बजाज फिनसर्व ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है एक साल में। पाँच साल की देख लेते हैं। पाँच साल में आप देखोगे तो बजाज फाइनेंस ने जो पाँच सौ तिरपन लगभग आपके पैसों को पाँच गुना तक कर दिया दोस्तों। बजाज फाइनेंस ने पाँच साल में पाँच गुना, मतलब कि हर साल डबल पैसे कर रही है बजाज फाइनेंस। बजाज फिनसर्व की बात करें तो तीन सौ सत्ताईस परसेंट के रिटर्न बना कर दिए, मतलब कि आपके पैसों को तीन गुना तक कर दिया है पाँच सालों में। और मुथूट फाइनेंस की बात करें तो इसने भी जो है तीन गुना तक पैसे कर दिए हैं दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ पाँच साल में। अब देख लेते हैं लाइफ टाइम के रिटर्न तीनों कंपनियों की सबसे ज़्यादा जो रिटर्न है वो किस कंपनी ने बना करके दिए है। तो सबसे ज़्यादा जो रिटर्न आप देखोगे तो बजाज फाइनेंस ने बना करके दिए एक लाख अठारह हज़ार परसेंट की रिटर्न, मतलब कि आपके पैसों को ग्यारह सौ सतासी गुना तक कर दिया है। ठीक है, और इसी के साथ यदि बात करें बजाज फिनसर्व की तो चौबीस सौ इकतालीस, मतलब कि लगभग चौबीस गुना तक आपके पैसों को कर दिया है लाइफ टाइम में। ठीक है, इसी के साथ मुथूट फाइनेंस की बात करें तो छः गुना, लगभग सात गुना तक आपके पैसों को करके दिया है। जब से इन तीनों की लिस्टिंग हुई है तब से लेकर के अभी तक के जो है रिटर्न देखें दोस्तों, जिसमें से सबसे पहले नंबर पे जो है बजाज फाइनेंस है, जब से सबसे ज़्यादा रिटर्न दिए एक ग्यारह सॉरी एक लाख अठारह हज़ार परसेंट के रिटर्न। तो ये वीडियो बजाज फाइनेंस के बारे में था, रिटर्न के बारे में था। जिनके पास इसकी होल्डिंग है सिर्फ और सिर्फ उनके लिए, ताकि वो एक्सपेक्ट कर सके, you assume कर सके कि उनकी जो वेल्थ है वो कितनी क्रिएट होने वाली है फ्यूचर में दोस्तों। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा दोस्तों वीडियो को। ये एक आपका एक लाइक जो है हमारा मोटिवेशन बढ़ा देता है, ठीक है, इसीलिए मैं जो है वीडियो बना पाता हूँ अगली। तो और जो दोस्त नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much दोस्तों।